नमस्कार मैं केला सरमा मोटर वाइकल इंस्पेक्टर रोड सेप्टी एंड मोटर वाइकल रेगूलेंस इलिमेंट आज आपके सामने एक नए टोपिक लिखाए हूं एकसल वेट यानि कि गाडियों के अंधर वहानों के अंदर ट्रकों के अंदर जो maximum एक्सल पर बाहर कितना हो सकता है नहीं maximum उसकी loading carrying capacity gvw कितना हो सकता है उसके बारे में आज आपन discuss करेंगे पहले अगर मेरे पूर के वीडियो आपको पसंद आये हो और मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो प्लीज चैनल को subscribe कर ले और बैल आइकन दबाते हैं जिससे की कोई भी नए वीडियो आपको तुरंत मिल सके तो अब अब एक्सल वेट 12 जुलाई 2008 रखो 12 सरकार ने मौर्थ ने नोटिफिक्शन जारी किया था जिसमें की वानों के अंदर एक्सल वेट को बढ़ा दिया था पहले जो एक्सल वेट 1990 अंदर जारी हो रखा था उस 1990 के नोटिफिक्शन का अंदर एक्सल वेट कम था फिर दिरे दिरे टाइरों की डिजाइन बढ़ गई टाइरों के रोड का इस्ट्रेक्चर बढ़ गया उसके अलावा जो वाहन की डिजाइन है उन में परिवर्थन हो यानि की परतिप एकसल पर मैंस से अहती अधिक्तम कितना बाहर एकसल पर आ सकता है अगर सिंग्गल एकसल यह और उस ऺजında 12.5 मेर्टिंस आज़िक वजन आ सकता है अगर टेंदैं एकसल किसे कहता है यह दि रिजी ड्रीड एक्सल जिनके जो सेंटर के बीच फीत की दूरी है अगर 1.8 से कम होती है तो डेम अगसल केलाते हैं अगर टेंटने मेखसल है तो यह उसका क्ना iyorum 2110 हो सकता है अगसल उसका नहीं क्योसरण सबना ATSども 9 Hamp ăn कहला आगसल और सब्सक्राइब हो सकता है इसके अलावा किसी भी एक्सल में अगर नियुमेटिक संस्पेंशन लगा है तो उसमें एक टेन की इन में बड़ोतरी हो सकते हैं साथे वारा हो सकते हैं अगर इनके अंदर है तो 21 के 22 हो सकता है अब बात करते हैं इन रिजिट वाइकल जो होते हैं यानि कि जो कम्प्रीट बने बने होते हैं टेलर और वह अलग निके रिजिट बॉड़ी इना पूरी बॉड़ी है उस केस के अंदर मैंने कुछ यह एक्जामपस दिये जो प्रचलित गाड़ी हैं जो मॉडल आते मार्केट के अंदर उनके स इस च्रिंग के साथ गुमता नहीं है तो इस केस के अंदर इसमें दो टायर लगये हैं तो इसमें सांटन हो जाएका मैकजी मनुद सेफ एक्सल लोट इसके अदर चार टायर लोट हो जाएगा साड़े-ग्यारा टन यानि कि टोटल हो जाए साड़े-अठारा टन यानि अठ लगे हैं चार इस एक्सल पर चार इस एक्सल पर और इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो 1.8 मिटर से कम है तो इसलिए टेंडम एक्सल के लाएंगे और टेंडम एक्सल के लिए टोटल वजहाएगा 21 टन तो 21 प्लस 7 यानि कि टोटल केरिंग केपिस्ट यह जाएगी 28 टन इस मॉडल के अंदर देखते हैं इसमें आगे इस्टेट वील है यह भी इस्टेट वील है ठीना तो साट टन साटन चौदा टन यहां पर फीचे है वह टेंडम एक्सल का कॉमिनिशन है रिचिट एक्सल का तो इसके इसमें 21 और 14 यानिकि 35 टन मैक्जिमम सेफ एक्सल लोड या कर सकते हैं अब जैसे यह मॉडल एइस मॉडल का अंदर यह यह एस्टेट वील है यह दो टयायर यह ढहते इसको चाहर यह कैहाद आप इसके हो गय然 उसके बाद इसके तीन एक्सल लेकिन उसकैंट सब्सक्रार्ण यह लाए 85 यह अट्सल रिटो ट्रेक्ट अक्सल है या वजह से यह TRI-AXLE के अंदर नहीं आएगा क्योंकि TRI-AXLE TANDEM XLE में पहली सब्सक्राइब कि जो XLE वो रिजिट होना चाहिए यानि ना तो STRAID XLE हो सकता है और ना ही वो RETACTABLE XLE हो सकता है तो इसमें और यह दोनों rigid है तो यह tandem आ जाएंगे और यह individual माना जाएगा indigisual में इसकी capacity हो जाएगी और एक तन है इसमें pneumatic suspension लगा वह तो एक टन pneumatic suspension की वज़े से extra मिल जाएगा तो यहनी कि टोटल हो गें टोटल 43 टन इसकी maximum safe carrying capacity हो जाएगी इसके बाद यह लेखते हैं यहां पर यहां पर फोटर लगें पॉटर फाइफ तन हो जाएगा और इसका अधर एक टन और एक्स्ट्रा मिल जाएगा और वह दूट टेंडम एक्सल हो गया तो टोटल इसके एक्सल हो गया वेट वह गया 47.5 टन इसके बाद यह कंबिनेशन है इसमें आगे इसके बीच की दूरी है इन दोनों यह दोनों टेंडम एक्सल है लेकिन यह दोनों रिटेक्टेबल है तो इसके साथ में यह नहीं आएंगे इंडिजिवल माने जाएंगे इस प्रकार से टेंडम का 21 इनका 77 और तो टोटल हो गया 49 टन यानि कि कोई भी रिजीट वाइकल है वह अधिक समसे अधिक दिंग 49 टन से ज्यादा नहीं हो सकता है आज की तारीक के अंदर मैक्जिमम सेफ एक्सल लोड 49 टन तयकर रखा है इससे ज्यादा विद्ध कोई वाइकल नहीं बन सकता है अब आपन बात करते हैं सेमी टेलर के बारे में आर्टिकुलिटेट वाइकल में आर्टिकुलिटेट वाइकल में कॉम्बिनिशन में देखते हैं आपन जैसे हो से होर्स के अंदर यह आगेए स्ट्रेट वील हो गया इस्ट्रेट वील टू टायर लगया तो यह हो गया इलीन पंट पाइफ और यह हो गया साट अब पीछे दोने टैंडम एक्सल है यह तो ट्वंटी वन टर्ण हो गया यानिकि ट्राइख्सल है यहां पर क्योंकि तीन नहीं रिजीड एक्सल है और जो आउटर एक्सल है इसके बीच की दूरी तीन मिटर से कम है तो इसलिए ट्राइख्सल की से निवाएगा ट्राइख्सल हो जाएक तो यहां भी इसका 27 हो गया 27 प्लस 7 प्लस 11.5 यह हो गया 45.5 टन मैक्जिमम सेफ एक्सल लोड कर सकता है इसके बाद एक यह कंबिनिशन है इसमें आगे इस्टेट भी लो गया यह दोनों टेंडम एक्सल हो गया 21 टन हो गया 21 प्लस 7 28 तो यहां पर हो और पीछे भी यह ट्राइख्सल है तो ट्राइख्सल में 27 यहां पर हो गया तो टोटल 55 टन्स केरिंग कैपेसिटी हो जाती है इस जिस परकार से रिजीड वाहिकल का अंदर 49 टन्स से ज़्यादा नहीं हो सकता है उसी परकार जो सेमी ट्रेलर है आर्टिकुलिट ट्रेलर है उसके अंदर 55 टन से ज्यादा नहीं हो सकता है अपन यहां पर जो मॉडूलर्ड पूलर्स उते हैं उनकी बात नहीं कर रहे हैं हम सिंपल रिजी ट्रक और लकिंगी लगे होते हैं उसके बाद मैंने एक एक्जामपल लिया है जैसा कि आपको पता है कि पहले जब जैसे जो जी वी डूबलो होता था वो चालिस दोस्त होता था बाद में जब बढ़ गया तो 45-500 की सेड़ी में आ गया लेकिन आज के समय में एक ही मोडल के कई हम इवरियंट नवींड़ सकते हैं यह कि इसमें कितने रहे हैं और और अजिया के लिए हैं पान्च मॉडल है तोतल है दो को मोडल यह पांच वेरियंट आता है यानि कि वाइकल फाइफ वेरियंट के अंदर पास हो सकता है इसका जीवी डबू हो सकता है पहला 49 टन दूसरा 47.4 फिर 4680 45960 और 45 टन यह पांच वेरियंट में वाइकल से में एक्सल से में ठीना लेकिन फरक क्या है कुछ के अंदर डिटेक्टेबल एक्सल नहीं है और कुछ इसलिए यह वेरियंट में फरक है तो इसलिए जब भी आप कोई भी डीलर है गाड़ी बेजता है तो सबसे पहले उसको 21 नमर फारम है जो प्रोटोटाइप है टैक है यानि कि टैक का मैंने के एक्जांपल दिया है इसके अंदर कितने उसके वेरियंट है और किस वेरियंट प्रोटाइप पास हो रहे है उस एप्रूल के एकोड़िंट वही फारम दे रहे हैं आप जैसे गाड़ी तो है सब्सक्राइप फॉर्टी फाइव वाले खरीदी है और मोडल से में वहीं गुनपचास पच्छी से ठीकिन या लग्वावी पास कर सकते हैं तो लेकिन वहां गलत हो जाएगा क्योंकि फॉर्टी फाइफ ही और इसको पास नहीं कर सकते हो सकता है यहां पर टायर में उसका फरक होगा यह उसमें रिट्रेक्टेबल एक्सल नहीं होगा तो इसलिए ऑल्वेज चेक करके उसके बाद इनका रिश्टेशन करें इससे की बाद में दिक्कत नहीं आए तो यह एक्सल बेट के बारे में था में अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो आपको तो इसको जरूर लाइक करें शेर करें और सब्स्राइब करें थैंक्यू जैहिन जैवारत